वादल केवी रिते बन्ने छे वादल बनवानी क्रिया एक साधी प्रवरूती थी समझी शकाई छे एक ग्लास लो जिनी बहार नी सपाटी सुक्का कपडा थी साप करी स्वच बनावो आ ग्लास मा ठंडु पाणी भरू 25 मिनित सुधी राह जोहो हवे ग्लासनी बहार नी सपाटी पर ठता परिवर्तनोनू अवलोकन करू जेमा ग्लास्नी बहारनी सपाटी पर पाणी ना टीपा जोवा मले छे जेनेली दे सपाटी जाखी थायेली जोवा मले छे थंडू पाणी के बरब भरेला ग्लास नी बहार नी सपाटी बाहिया हवाने थंडी बनावे छे जे हवामा रहेली पाणी नी वरा आ सपाटी पर संगनित थाई छे जेने संगनन के गनी बवन कहे छे पाणी ने प्रुथ्वीनी सपाटी पर पाच्छू लावान माटे नी घटना ने गनी भवन तरीके उलखवामा आवे छे जेम जेम प्रुथ्वीनी सपाटी थी उँच्चे जईये तेम तापमान उच्छू थतु जाई छे जेम जेम हवा उपर जाई छे तेम ते ठंडी थती जाई छे परियाप्त उच्चाए आ हवा एटली ठंडी थाई जाई छे ते गनी भवन पामी पाणी ना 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 तिपाब बनी जाई छे जेने जल कणी काओ के जल बिंदू केवामा आवे छे आ जल कणी काओ वायूमा तरे छे जेने आपने वादल तरीके ओलखिये छे जल कणी काओ एक बिजा साथे जोडाई ने पाणी नू मोट्टू टिपू बने छे तेमाना केतलाक टिपा वजनमा एटला भारे होई छे के जे निचेनी तरब वर्सात स्वरूपे पड़वा लागे छे गणी वखत आ वर्सात करा अथवातो बरब स्वरूपे पन पड़े छे आम बास्पोच सर्जन तथा बास्पी भवन द्वारा पाणी नी बास्वरूप मा फेरवाई छे वादलो बने छे अने वर्सात तथा करा स्वरूपे पाणी पुन्ह प्रूथ्विपर पाच्छू फरे छे चानी कितली थाली के धाकन तथा पाणी अने बरफ न उप्यकरी आ प्रूरूती करी शगाई छे चानी कितली मा पाणी भरी तेने गरम करो आथी थोड़ा समय मा तेना नालचा माथी वराल बहार आवे छे जे वरालने बरफ राखेला ढाकन नीचे परवा देवामा आवे छे आथी वरालना अनुओ जल बिंदुमा फेरवाता वादल जेवी रचना थाई छे वादल मा पाणीना टिपानू वजन वदता ते फरी पाणी बनी ने नीचे पडवा लागे छे जेने वरसात कहिए छे